हेलो बच्चों, welcome back to my channel. This is Sakshi Shukla और आप देख रहे हैं sakshi'cornersciencetalk। आज मैंने Chemistry का दूसरा चैप्टर लिया है जिसका नाम है acids Bases and salts, जिसे मैं दो वीडियो में कंप्लीट करूंगी, इसलिए नेक्स्ट वीडियो को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं सबसे पहले एसिड से। एसिड क्या होता है? क्लास सेवेंथ में आपने कुछ ना कुछ एसिड के बारे में पढ़ा होगा। आपने पढ़ा होगा कुछ खाने पीने की चीज़ों में एसिड पाया जाता है, जैसे कि, अ, ऑरेंज हुआ, लेमन हुआ, आंवला हुआ, टोमेटो हुआ, इन सभी चीज़ों में एसिड पाया जाता है और ये खाने में थोड़ा सा कैसे होते हैं, वो थोड़े से सार होते हैं। यानी कि एसिड टेस्ट में कैसे होते हैं, सार होते हैं। ये एसिड वर्ड आया कहाँ से है? एसिड एक वर्ड एसियर जो कि लैटिन वर्ड है, इससे डिराइव हुआ है, ठीक, जिसका मतलब होता है सार, यानी कि सभी एसिड जनरली सार होते हैं टेस्ट में, ठीक। बट आप सभी एसिड को टेस्ट करके नहीं बता सकते कि वो एसिड है या नहीं। एग्जाम्पल, अगर आपके पास, आपके सामने कोई सॉल्यूशन रख दिया जाए और कहा जाए कि आप इसे टेस्ट करके बताइए कि एसिड है या नहीं, तो क्या आप टेस्ट करने जाएंगे इसे? नहीं ना। एसिड बहुत कॉरोसिव नेचर में होता है, यानी कि वो आपकी स्किन को बर्न कर देता है, इसलिए आप एसिड को टच तक नहीं करेंगे। तो फिर ऐसी कौन सी टेस्ट है जिससे आप ये बता सकते हैं कि वो दिया हुआ सॉल्यूशन जो आपके, आपको दिया गया है सॉल्यूशन, वो, अ, एसिड है या नहीं? एक सबसे सिंपल सा टेस्ट होता है लिटमस पेपर टेस्ट, जो आपके लैब में आपको मिलता है। लिटमस पेपर दो कलर में पाया जाता है, एक रेड और एक ब्लू। यह आपको लैब में मिलता है और एक पतली सी स्ट्रिप की तरह होती है जो कि आपको बताती है कि सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक, ठीक। जब आप उस सॉल्यूशन में डालेंगे तो इसका कलर चेंज होगा, और जब आप एसिडिक सॉल्यूशन में कोई भी लिटमस पेपर डालते हैं तो इसका कलर ब्लू से रेड हो जाता है, जो कि इंडिकेट करता है कि जो दिया हुआ सॉल्यूशन है वो एसिड है। ओके, और दूसरा कौन सा ऐसा टेस्ट है जो आप लैब में कर सकते हो और बता सकते हैं कि वो दिया हुआ सॉल्यूशन एसिड है? एक और टेस्ट होता है जिसमें आप किसी मेटल के साथ इसका रिएक्शन करा सकते हैं। जब आप मेटल से इसका रिएक्शन कराएंगे तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, यानी रिलीज होगी, और ये जो हाइड्रोजन गैस जब नि-, मतलब रिलीज होती है तो ये इंडिकेट करता है कि जो दिया गया सॉल्यूशन है वो एसिड है। कैसे ये पता चलेगा जो गैस निकल रही है वो हाइड्रोजन गैस ही है? जब आप उसके कांटेक्ट में, मतलब हाइड्रोजन गैस के कांटेक्ट में कोई भी बर्निंग मैचस्टिक या बर्निंग कैंडल लेके जाएंगे तो पॉप साउंड के साथ तेज़ी से बर्न करने लगेगा, जो कि ये बताएगा कि जो दिया गया सॉल्यूशन है वो एसिड है। So an acid is a substance which is sour in taste, turn blue litmus into red and react with metals to release hydrogen gas.
तो ये physical टेस्ट हैं जो आप लैब में कर सकते हैं और बता सकते हैं कि दिया हुआ सॉल्यूशन एसिड है या नहीं। तो अब चलिए जान लेते हैं एसिड को और डिटेल में। आर्हेनियस की आयनाइजेशन थ्योरी ये बताती है कि कोई भी सब्सटेंस जिसमें हाइड्रोजन एटम मौजूद हो वो आयनाइज होकर अपने एक्वस सॉल्यूशन में पॉजिटिवली चार्ज आयंस देता है, यानी कि H plus ions देता है। तो इस तरह के सब्सटेंस को हम एसिड कहते हैं, ठीक। जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक्वस सॉल्यूशन में H plus ion देता है, यानी जिसको हम हाइड्रोजन आयन कहते हैं। इसी तरीके से H N O three nitric acid अपने एक्वस सॉल्यूशन में H plus ion यानी कि हाइड्रोजन आयन देता है और एन ओ थ्री माइनस यानी कि नाइट्रेट आयन देता है। H two S O four भी इसी तरीके से H plus ions देता है यानी हाइड्रोजन आयंस देता है और नेगेटिवली चार्ज्ड SO4 यानी सल्फेट आयंस देता है। बट आर्हेनियस थियरी की कुछ लिमिटेशन भी रही, जैसे कि आर्हेनियस ने कहा था कि कोई भी सब्सटेंस जिसमें हाइड्रोजन एटम मौजूद होता है वो एक वो हाइड्रोजन आयन देता है जब भी वो एक्वस सॉल्यूशन होता है। बट यहाँ पे आप देखिए कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ये दोनों ही गैस हैं, यहाँ पे क्या हाइड्रोजन एटम मौजूद है? नहीं। बट जब ये वाटर में डिसोसिएट होता है यानी आयनाइज होता है तो क्या हाइड्रोजन आयंस देता है। तो ये दोनों हाइड्रोजन आयंस दे रहे हैं, यानी कि ये जो सॉल्यूशन होगा वो कैसा होगा? एसिडिक होगा। तो आर्हेनियस का यहाँ तक तो कहना सही था कि एसिड जो होते हैं वो हमेशा हाइड्रोजन आयंस देते हैं, जो सॉल्यूशन होता है वो एसिडिक बिहेव करता है जब एसिड हाइड्रोजन आयंस देते हैं, ठीक। तो यहाँ पे एक चीज़ और आती है कि कोई भी एसिड तभी एसिडिक बिहेव करेगा जब वो वाटर के कांटेक्ट में आएगा, यानी वाटर के प्रेजेंस में ही कोई एसिड एसिडिक बिहेव कर सकता है, क्योंकि कोई एसिड तभी एसिडिक बिहेव करेगा जब वो हाइड्रोजन आयंस प्रोड्यूस करेगा। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लीजिए H C L hydrochloric acid का। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो भी आपको लैब में मिलता है वो आपको लिक्विड के फॉर्म मिलता है, यानी आपको एक सॉल्यूशन उसका मिलता है। But dry H C L hydrochloric acid या गैसेस फॉर्म में हाइड्रोक्लोरिक एसिड कभी भी एसिडिक बिहेव नहीं करेगा, वो एसिड नहीं कहलाएगा, यानी कि वाटर के प्रेजेंस में ही कोई एसिड एसिडिक बिहेव कर सकता है। चलिए अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ acids. Acids कितने टाइप्स के होते हैं? Acids टू टाइप्स के होते हैं। पहला नेचुरल acids जिसे हम ऑर्गेनिक acids भी कहते हैं, और दूसरा होता है मिनरल acids जिसे हम इनऑर्गेनिक acids भी कहते हैं। नेचुरल acids हमें नेचुरल सोर्सेज से मिलते हैं, जैसे कि प्लांट्स, यानी कि वो फ्रूट्स जो हमें प्लांट्स से मिलते हैं, जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं उनमें कौन से acids पाए जाते हैं? यही नेचुरल acids या ऑर्गेनिक acids पाए जाते हैं। जैसे कि हुआ एस्कॉर्बिक एसिड जिसे हम विटामिन सी भी कहते हैं, ये सिट्रस फ्रूट्स में पाए जाते हैं, जैसे कि गुआवा हुआ, आंवला हुआ। और लैक्टिक एसिड कर्ड में पाया जाता है, टार्ट्रिक एसिड टर्मरिक में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड लेमन और ऑरेंज में पाया जाता है, और ऑक्सैलिक एसिड टोमेटो में पाया जाता है।
और भी ऐसे acids हैं जैसे मैलिक एसिड है जो कि एप्पल में पाया जाता है, ठीक। फिर मिनरल acids के एग्जाम्पल्स हुए। पहले मिनरल acids होता क्या है, जो कि हमें मिनरल से मिलता है, जिसे हमने बनाया है, मतलब मैन मेड, सिंथेटिक भी कह सकते हैं या इसे आर्टिफिशियल acids भी कहते हैं। जैसे कि एच सी एल जिसे हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, H two S O four sulphuric acid, nitric acid H N O three, carbonic acid H two C O three और phosphoric acid H three P O four. और भी ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। अगर हम acids की स्ट्रेंथ की बात करें तो acids या तो स्ट्रॉन्ग होते हैं या तो वीक होते हैं। स्ट्रॉन्ग acids वो acids होते हैं जो कि वाटर में कम्प्लीटली डिसोसिएट होकर हाइड्रोजन आयंस देते हैं। वहीं वीक acids वो acids होते हैं जो वाटर में पूरी तरह से डिसोसिएट नहीं होते हैं और हाइड्रोजन आयंस देते हैं, ठीक। स्ट्रॉन्ग acids के एग्जांपल्स हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड यहाँ पे देखिए एच सी एल जो कि एक्वस सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयंस दे रहा है, ये पूरी तरह से डिसोसिएट हो जाता है। इसी तरीके से, अ, एच टू एस ओ फोर भी देता है। वीक acids, वीक acids में आपका आता है एसिटिक एसिड, हाइड्रोजन साइनाइड और भी ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। तो यहाँ पे एसिटिक एसिड का वाटर में पूरी तरह से डिसोसिएट नहीं होता, ये वीक कहलाता है और बट हाइड्रोजन आयंस देता है, इसलिए ये एसिड है। अब बात आती है कि डिसोसिएशन होता क्या है। क्या डिसोसिएशन, आयनाइजेशन दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं? आयनाइजेशन वो प्रोसेस होती है जिसमें कोई एटम इलेक्ट्रॉन को दे के या इलेक्ट्रॉन को लेके पॉजिटिवली चार्ज या नेगेटिवली चार्ज हो जाता है, तो हम कहते हैं कि वो एटम आयनाइज्ड हो गया, उस पर चार्ज आ जाता है। कोई भी न्यूट्रल एटम पे चार्ज आ जाता है तो हम कहते हैं उसका आयनाइजेशन हो गया, ठीक। वहीं डिसोसिएशन में क्या होता है, कोई भी सब्सटेंस वाटर में जब स्प्लिट करता है, टूटता है एटम्स में, रेडिकल्स में या आयंस में, तो हम कहते हैं इसे डिसोसिएशन। ये रिवर्सिबल प्रोसेस होती है। चलिए अब जान लेते हैं acids की कुछ chemical properties के बारे में। Acids की physical properties के बारे में तो हम लोगों ने पहले ही जान लिया था, जैसे कि एसिड सार होते हैं टेस्ट में और ये ब्लू लिटमस पेपर को रेड में चेंज कर देते हैं। तो चलिए अब chemical properties भी जान लेते हैं। जब भी एसिड का रिएक्शन हम किसी मेटल के साथ कराते हैं तो हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस जो बनती है वो रिलीज होती है, ठीक। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम जिंक का रिएक्शन कराते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ तो जिंक क्लोराइड मिलता है जो कि एक सॉल्ट है और हाइड्रोजन गैस जो बनती है वो रिलीज हो जाती है। यहाँ पे देखिए सोडियम, सोडियम का reaction H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कराया गया है, तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे सोडियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व या रिलीज होगी, ठीक।
और मैंने आपको ये भी बताया था कैसे हम पता करेंगे जो निकल रही है गैस वो हाइड्रोजन गैस है। वही बर्निंग कैंडल या आप बर्निंग मैच स्टिक जब इसके कांटेक्ट में लेके आएंगे, मतलब हाइड्रोजन गैस के कांटेक्ट में लेके आएंगे, तो वो एक पॉप साउंड के साथ तेज़ी से बर्न होने लगती है, ठीक। बट कुछ लेस रिएक्टिव मेटल्स भी होते हैं, जैसे कि कॉपर, सिल्वर, प्लेटिनम, मरकरी और गोल्ड। प्लेटिनम, मरकरी और गोल्ड ये इतने पावरफुल मेटल्स नहीं होते हैं कि वो एसिड से हाइड्रोजन को रिप्लेस कर सकें और सॉल्ट बना सकें। बट इनमें से कॉपर और मरकरी ये दोनों ऐसे मेटल्स हैं जो लेस रिएक्टिव होते हैं और कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन देते हैं। वो डाइल्यूट एसिड के साथ ना देके कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन देते हैं और कॉपर सल्फेट बनाते हैं, यानी सॉल्ट का फॉर्मेशन करते हैं। और यहाँ पे कौन सी गैस रिलीज होती है? एस ओ टू यानी सल्फर डाइऑक्साइड, ना कि हाइड्रोजन गैस। अब दूसरा रिएक्शन हम मेटल कार्बोनेट के साथ कराते हैं। देखिए, किसी भी एसिड का रिएक्शन अगर हम किसी भी मेटल या मेटल के कंपाउंड के साथ कराते हैं तो हमें सॉल्ट ही मिलता है। देखिए यहाँ पे भी हमें सॉल्ट ही मिलेगा। सोडियम कार्बोनेट जो कि मेटल कार्बोनेट है, हमने इसका रिएक्शन किसके साथ, किसी भी एसिड के साथ कराया तो यहाँ पे एच सी एल के साथ हमने कराया तो यहाँ पे मिलेगा हमें सोडियम क्लोराइड और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड जो भी बनेगी वो रिलीज हो जाएगी, ठीक। वैसे ही कैल्शियम कार्बोनेट के साथ जब हम रिएक्शन कराएंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड का तो हमें क्या मिलेगा, कैल्शियम क्लोराइड मिलेगा और वाटर मिलेगा, कैल्शियम और कार्बन डाइऑक्साइड जो बनेगी वो रिलीज हो जाएगी। ये सोडियम क्लोराइड और कैल्शियम क्लोराइड दोनों ही सॉल्ट हैं, ठीक। अब यहाँ पे फिर से एक गैस प्रोड्यूस हो रही है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। तो क्या कार्बन डाइऑक्साइड टेस्ट करने की भी कोई टेक्निक है? बिल्कुल, ये टेस्ट हम लैब में ही करते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम लाइम वाटर कहते हैं, जब इससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पास कराते हैं तो हमें मिल्की वाइट कलर का एक सॉल्यूशन मिलता है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से होता है, जो कि ये बताता है कि ये गैस कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, ठीक। और ये कैल्शियम कार्बोनेट एक प्रेसिपिटेट, वाइट कलर के प्रेसिपिटेट के फॉर्म में नीचे बैठ जाता है। इसी तरह जब भी एसिड का रिएक्शन किसी भी मेटल ऑक्साइड के साथ कराया जाता है तो हमें क्या मिलता है, जैसे कि कैल्शियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड के साथ हम रिएक्शन करा रहे हैं किसी भी एसिड का, जैसे कि एच सी एल हो या एच टू एस ओ फोर का रिएक्शन कराते हैं तो हम यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड पाते हैं और यहाँ पे हम जिंक सल्फेट पाते हैं। ये दोनों ही क्या है, सॉल्ट है, यानी कि सॉल्ट ही हमें मिलेगा और वाटर हमें मिलता है। जब भी कोई एसिड मतलब डिसोसिएट होता है तो H प्लस आयंस देता है, तो इसी बेसिस पे सारे रिएक्शंस होते हैं। जैसे कि कैल्शियम ऑक्साइड है, कैल्शियम क्या करता है, यहाँ से क्या, क्या कर रहा है यहाँ पे कैल्शियम, यहाँ पे H को रिप्लेस कर दे रहा है और कैल्शियम क्लोराइड बना रहा है। वैसे जिंक यहाँ पे H2 को रिप्लेस कर दे रहा है और जिंक सल्फेट बना रहा है।
चलिए अब देखते हैं एसिड के सॉल्यूशन में क्या होता है। जब एसिड का हम सॉल्यूशन बनाते हैं तब क्या होता है। जैसे एसिड का जब हम सॉल्यूशन तैयार करते हैं तो ये हाइड्रोनियम आयन बनाता है। एच थ्री ओ प्लस को हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं और क्लोराइड आयन अलग हो जाता है। कुछ देर पहले हमने ये बताया था आपको कि जब भी एच सी एल डिसोसिएट होता है तो एच प्लस आयंस देता है, ठीक। उसके बाद कहते हैं ये एच प्लस आयंस जो होते हैं वो स्टेबल नहीं होते, बहुत छोटे होते हैं, वो स्टेबल भी नहीं होते हैं। तो वो क्या करता है, एच प्लस आयन वो वाटर के मॉलिक्यूल के साथ एक बॉन्डिंग बना लेता है और हाइड्रोजन आयन में चेंज हो जाता है, ठीक। यानी कि यहाँ पे भी प्लस पॉजिटिवली चार्ज है, यानी प्लस चार्ज है, ठीक, यानी कि सॉल्यूशन अभी भी क्या होगा, एसिडिक ही होगा, ठीक। लेकिन एच थ्री ओ प्लस जो होता है ज़्यादा स्टेबल होता है, एच प्लस आयन से ज़्यादा स्टेबल होने की वजह से ये क्या करता है, एच सी एल का जो एच होता है हाइड्रोजन, वो वाटर मॉलिक्यूल के साथ मिलके ज़्यादा स्टेबल आयंस बना लेता है, ठीक। ये जो एच थ्री ओ प्लस होता है ना, वो हमेशा कैथोड पे रिलीज होता है। जब भी इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं तो एक्चुअली ये जो एच सी एल का जो सॉल्यूशन होता है, ये किसी भी एसिड का सॉल्यूशन होता है, वो इलेक्ट्रोलाइट में बहुत हेल्प करता है, यानी कि ये इलेक्ट्रिक करंट को पास होने देता है। तो इसका इलेक्ट्रोलिसिस होता है जब भी, तो ये क्या होता है, जो कोई भी एसिड होता है वो हाइड्रोनियम आयन देता है, ठीक। मतलब सॉल्यूशन में क्या हमें मिलता है, हाइड्रोनियम आयंस मिलते हैं। और ये हाइड्रोनियम आयंस जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो इलेक्ट्रिक करंट की, ए, की कंडक्टिविटी में हेल्प करते हैं, ठीक। और हाइड्रोनियम आयन जो होते हैं वो हमेशा कैथोड पे ही रिलीज होते हैं, क्योंकि इस पे प्लस चार्ज होता है और प्लस चार्ज जिस पे भी होता है वो आयन क्या कहाँ रिलीज होता है, कैथोड पे, यानी कैथोड की तरफ मूव होता है। और वहीं पे जिस पे माइनस चार्ज होता है, यानी नेगेटिवली चार्ज जो आयन होते हैं वो एनोड की तरफ मूव करते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि एसिड का एक solution good conductor of electricity होता है। अब एसिड का जब रिएक्शन बेस के साथ होता है तो क्या होता है, आप हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं, जब भी एसिड का रिएक्शन जब बेस के साथ होता है तो सॉल्ट हमें मिलता है और वाटर मिलता है। तो यहाँ पे होता क्या है रिएक्शन कि बेस जो होता है एसिड के एसिडिटी को न्यूट्रलाइज कर देता है और न्यूट्रलाइज करते करते हमें सॉल्ट मिलता है और वाटर मिलता है। तो इस रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या हम सॉल्ट फॉर्मेशन रिएक्शन भी कहते हैं। तो हमने एसिड के बारे में जान लिया। आपने ये जाना कि एसिड हमेशा हाइड्रोजन आयंस देते हैं और इसके बेसिस पे आपने कई केमिकल रिएक्शंस भी देखे। अब हम जानेंगे बेस के बारे में।
आर्हेनियस के अकॉर्डिंग कोई भी सब्सटेंस जिसमें OH ग्रुप यानी कि हाइड्रोक्साइड ग्रुप होता है तो वो सब्सटेंस जब भी वाटर में डिसोसिएट होता है वो OH माइनस यानी कि हाइड्रोक्साइड आयंस देता है। ठीक, ये नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस होते हैं। तो इस तरह के सब्सटेंस को हम कहते हैं बेस। जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, ये जब भी वाटर में डिसोसिएट होगा तो हमें पॉजिटिवली चार्ज्ड सोडियम आयन देगा और साथ में नेगेटिवली चार्ज्ड हाइड्रोक्साइड आयन देगा। इसी तरह से तरीके से sodium hydroxide, sodium hydroxide potassium ion देगा जो कि पॉजिटिवली चार्ज होगा और नेगेटिवली चार्ज हाइड्रोक्साइड आयन देगा। इसी तरह से एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये भी हमें नेगेटिवली चार्ज्ड क्या दे रहे हैं, हाइड्रोक्साइड आयन दे रहे हैं। तो ये सभी क्या होंगे, बेस होंगे। ये सभी बेस इसलिए कहलाएंगे क्योंकि ये सभी हमको सॉल्यूशन में क्या दे रहे हैं, हाइड्रोक्साइड आयन दे रहे हैं। एसिड की तरह बेस भी स्ट्रॉन्ग और वीक बेस हो सकते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। स्ट्रॉन्ग बेस किसे कहेंगे, वो बेस जो कि वाटर में कम्प्लीटली डिसोसिएट होकर हाइड्रोक्साइड आयंस देते हैं। ठीक, इनका एग्जाम्पल ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड और, अ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। दूसरा है वीक बेस। वीक बेस के एग्जाम्पल्स हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड और एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। ये स्लाइटली डिसोसिएट होते हैं और हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। आपने एल्कली वर्ड भी सुना होगा। क्या डिफरेंस होता है बेस और एल्कली में? कुछ बेस जो होते हैं वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं, यानी कि वाटर में डिसॉल्व नहीं किए जा सकते, बट कुछ बेस ऐसे होते हैं जो वाटर सॉल्युबल होते हैं, यानी वाटर में डिसॉल्व किए जा सकते हैं। तो उस तरह के बेस को हम कहते हैं एल्कली। जैसे आपका हुआ NaOH यानी sodium hydroxide, potassium hydroxide, KOH। तो इसी तरीके से आपका एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हुआ, यानी कि आपको उनके फॉर्मूले में क्या देखने को मिलेगा, OH, OH देखने को मिलेगा, जो कि ये बताता है कि ये एल्कली है। बट सभी बेस एल्कली नहीं होते, बट सभी एल्कली बेस हो सकते हैं, मतलब बेस होते ही हैं। अब हम Bases की प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम physical properties देख लेते हैं। जो बेस होता है वो थोड़ा सा पंगेंट और बिटर होता है टेस्ट में, और टच करने में थोड़ा सा स्लिपरी होता है, यानी सोपी होता है। जैसे आपको सोप होता है थोड़ा सा चिकना फील कर आपको लग होता है ना, जब आप इसको टच करते हैं तो थोड़ा स्लिपरी लगता है ना, उसी तरीके से बेस भी होता है। और ये रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करता है। रेड लिटमस जैसे मैंने आपको बताया था ये एक इंडिकेटर है। अभी हम जब इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे तो और भी इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे मेथिल ऑरेंज, फिनोप्थेलिन, और ये जो होते हैं इंडिकेटर्स कैसे यूज़ किए जाते हैं, अक्सर ये लैब में यूज़ किए जाते हैं, कैसे यूज़ करते हैं और कैसे ये, अ, कलर चेंज करके बताते हैं कि वो जो दिया हुआ सॉल्यूशन है वो एसिडिक है या बेसिक। ठीक, अब हम Bases की chemical properties के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बेस का रिएक्शन किससे करा रहे हैं? नॉन मेटेलिक ऑक्साइड के साथ। जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारा बेस है और नॉन मेटेलिक ऑक्साइड यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है। जब इन दोनों का रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है? यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट मिल रहा है और वाटर मॉलिक्यूल मिल रहा है। ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो सॉल्ट ही है, ठीक। और इसी तरीके से जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्शन हम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कराते हैं, जैसे कि हमने कार्बन डाइऑक्साइड की गैस की टेस्टिंग में पढ़ा था कि जब भी कार्बन डाइऑक्साइड का को हम लाइम वाटर यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से पास कराते हैं तो हमें क्या मिलता है? कैल्शियम कार्बोनेट, जो कि वाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है जो नीचे जाके सेटल डाउन हो जाता है, ठीक, और वाटर मॉलिक्यूल मिलता है। उसके बावजूद भी अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पास कराते जाते हैं तो अंत में क्या होता है, ये जो प्रेसिपिटेट होता है वो डिसॉल्व हो जाता है और क्या बनाता है? कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसका फॉर्मूला होता है C A H C O three का होल ट्वाइस। ओके, अब इसी तरीके से एक और रिएक्शन देख लेते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड को जब हम रिएक्ट कराते हैं सल्फर डाइऑक्साइड के साथ तो क्या मिलता है हमें? सोडियम सल्फाइड, जो कि सॉल्ट ही है, और वाटर। हम बात करते हैं जब बेस का सॉल्यूशन प्रिपेयर करते हैं तो क्या होता है। इतना तो आपको पता ही है कि जब बेस एक को सॉल्यूशन में होता है तो हाँ क्या देता है? हाइड्रोक्साइड आयंस देता है, ठीक। तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो बेस है, ये वाटर के कांटेक्ट में आके क्या कर रहा है? सोडियम आयंस दे रहा है और यहाँ पे हाइड्रोक्साइड आयंस दे रहा है। तो हाइड्रोक्साइड आयंस में हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है। इसी तरीके से अमोनियम हाइड्रोक्साइड ये एक्वस सॉल्यूशन में क्या करता है, हमें हाइड्रोक्साइड आयंस देता है जो कि नेगेटिव चार्ज होता है, साथ में यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज अमोनियम आयन दे रहा है, ठीक। जब भी किसी बेस का रिएक्शन हम एसिड के साथ कराते हैं तो हमें सॉल्ट मिलता है, जैसे कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक। यहाँ पे एसिड क्या कर रहा है, यहाँ पे एसिड बेस के इफेक्ट्स को कम करता जाता है और एक तरह से ख़त्म कर देता है, और जिस लेवल पे ये इसको न्यूट्रलाइज कर देता है तो वहीं पे हमें सॉल्ट मिलता है। इसलिए इस रिएक्शन को कहते हैं हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन या सॉल्ट फॉर्मेशन रिएक्शन। एसिड की तरह स्ट्रॉन्ग बेस भी कॉरोसिव होते हैं नेचर में, वो हमारी स्किन पे भी कुछ इफेक्ट्स डालते हैं, बट एसिड की तरह नहीं, क्योंकि एसिड का जो रिएक्शन होता है बहुत ही डेंजरस होता है, वो हमारी स्किन को बर्न कर देता है। बट यहाँ पे बेस उतना नहीं डेंजरस होता है, बट ये यहाँ पे कुछ बेस जो कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं वो थोड़े से वो होते हैं, थोड़े से हमारे स्किन को, को ख़राब कर देते हैं। तो आज के वीडियो में हमने acids के बारे में जाना और Bases के बारे में जाना। नेक्स्ट वीडियो में हम सॉल्ट्स के बारे में जानेंगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस के बारे में जानेंगे, पीएच स्केल और इंडिकेटर्स के बारे में जानेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। Thank you for watching.